Hi, welcome to Y.P.EDUCATION TRICK channel. आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। आप हमारी वीडियो को लाइक, कमेंट और दोस्तों में शेयर करें। Thanks.
Hello friends, स्वागत है आपका Y.P.EDUCATION TRICK channel पर। दोस्तों इस वीडियो में हम BIOLOGY लेके आए हैं और BIOLOGY में चैप्टर का नाम है वो है पादप जगत। क्या है? पादप जगत। पादप जगत से वेरी वेरी IMPORTANT QUESTION इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। इस वीडियो को देखोगे आप तो बेटे आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलने वाली है। ये वीडियो आपके लिए मास्टर वीडियो होने वाली है, तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। तो बेटे करते हैं हम टॉपिक्स की शुरुआत। देखो इसमें क्वेश्चन कह रहा है कि पौधों में मादा जननांग के भागों का व्यवस्थित क्रम है। पौधों में मादा जननांगों के भागों का व्यवस्थित क्रम है। ए ऑप्शन है अंडाशय, वर्तिकाग्र, वर्तिका एवं पुष्पासन। इसको सीरियल से लगाना है, क्रम से लगाना है। बी ऑप्शन में दे रखा है वर्तिका, वर्तिकाग्र, अंडाशय एवं पुष्पासन। सी ऑप्शन दे रखा है, इसमें दिया है पहले अंडाशय, वर्तिका, पुष्पासन एवं वर्तिकाग्र। डी ऑप्शन है वर्तिकाग्र, वर्तिका, अंडाशय एवं पुष्पासन। तो जल्दी से कमेंट करिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। देखो मादा जननांग है किसके, प्लांट के। इसमें आपको सीरियल से लगाना है कि पहले क्या आएगा, उसके बाद क्या आएगा, फिर क्या आएगा और फिर क्या आएगा। इस प्रकार से सीरियल से क्वेश्चन को लगाना है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, देखो बेटे इसमें सबसे पहले अगर हम बात करें तो वर्तिकाग्र आएगा। क्या आएगा? वर्तिकाग्र। वर्तिकाग्र किसी भी ऑप्शन में नहीं है, फोर्थ वाले में है। वर्तिकाग्र के बाद में आएगा वर्ती, वर्तिका, वर्तिका के बाद में आएगा अंडाशय और अंडाशय के बाद में आएगा पुष्पासन। तो इस प्रकार से हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बेटे आपको बताना चाहूँगा, देखिए अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। देखो बेटे ये क्वेश्चन है, वेरी वेरी IMPORTANT QUESTION लेके आया हूँ इस वीडियो में, जो किसी ना किसी एग्जाम में अब तक पूछे गए हैं, वो बेहतरीन क्वेश्चन लेके मैं आपके लिए आया हूँ। समझिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा जलीय ब्रायोफाइटा है? देखो जलीय ब्रायोफाइटा की बात कर रहा है, ए ऑप्शन है मार्केंसिया पालमेट, पालमाटा, बी ऑप्शन है रिस्किया डिस्कलर, सी ऑप्शन है मार्केंसिया पॉलीमोर्फा, डी ऑप्शन है रिस्किया प्लूटेंस। देखो ये वीडियो मास्टर वीडियो इसलिए है बेटे क्योंकि इस ये वीडियो थोड़े इस वीडियो में थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चन हैं, थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चन हैं। आप किसी भी बेटे ये वीडियो देखने के बाद आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठना, किसी भी एग्जाम में बैठना, ये यही क्वेश्चन आपको BIOLOGY से देखने को मिलेंगे। तो बेटे हाई लेवल की ये क्लास होने वाली है आपकी, इंटर लेवल से थोड़ा हाई लेवल है ग्रेजुएशन लेवल का। तो आप इस वीडियो में बने रहिए, इस वीडियो को अच्छे से समझिए। क्वेश्चन बहुत टॉप के क्वेश्चन इस वीडियो में लेके आया हूँ। तो आपको बताना है जलीय ब्रायोफाइटा है वो कौन सा है। तो देखो जलीय जो ब्रायोफाइटा है वो है रिक्सिया प्लूटेंस, डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। और इसका जो पीडीएफ है बेटे वो पीडीएफ आपको मिल जाएगा आपके up catet वाला जो ग्रुप चल रहा है व्हाट्सएप ग्रुप, उसमें सेंड कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन समझिए। अगला क्वेश्चन देखिए, ये स्लाइड है, बहुत ही बेहतरीन स्लाइड है। स्लाइड है देखिए, लिखा है ब्रायोफाइटा। क्या लिखा है? ब्रायोफाइटा। कह रहा है कि पादप जगत का एम्फीबिया वर्ग है। जो प्लांट जगत है, पादप जगत है, उसका जो एम्फीबिया वर्ग है वो है ब्रायोफाइटा। नेक्स्ट है ब्रायोफाइटा में एब्सेंट होता है, यानी ब्रायोफाइटा है उसमें अनुपस्थित होता है। तो क्या अनुपस्थित होता है? संवहन ऊतक जो होता है वो एब्सेंट होता है। संवहन ऊतक की अगर हम ब्रैकेट में देखी दे रखा है जाइलम और फ्लोएम, जाइलम और फ्लोएम जो होता है वो ब्रायोफाइटा में एब्सेंट होता है। थर्ड पॉइंट है इसमें रिक्सिया प्लूटेंस, ये एक जलीय ब्रायोफाइटा है, अभी हमने ऑब्जेक्ट इसका पढ़ा था। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें ईंधन के रूप में प्रयोग किए जाने वाला जो ब्रायोफाइटा है वो है स्फैग्नम। स्फैग्नम का ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाने वाला जो ब्रायोफाइटा है वो है स्फैग्नम। तो बेटे चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। तो बेटे देखिए इसका आंसर आपने पता कर लिया, इसका आंसर क्या हो जाएगा? पूर्ण स्तंभ परजीवी कौन है? अमरबेल, अना अमरबेल। ये देखिए कुछ एग्जाम्पल्स मैंने आपके लिए लेके आया हूँ स्लाइड में। देखो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, पूर्ण स्तंभ परजीवी कौन है? पूर्ण स्तंभ जो परजीवी पूछेगा वो पूछेगा, ये हो जाएगा अमरबेल। अमरबेल है, ये हमारी पूर्ण स्तंभ परजीवी है। अब देखो दिया है अपूर्ण स्तंभ परजीवी है, तो जो अपूर्ण स्तंभ परजीवी है वो है लो लोरेथम, लोरेंथम। क्या है? लोरेंथम।
नेक्स्ट है अपूर्ण मूल परजीवी का उदाहरण। तो अपूर्ण जो मूल परजीवी का उदाहरण है उदाहरण है वो है चंदन। बेटे आपको अगर हमारी क्लास से जुड़ना है तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है eight six five zero four one five nine five seven. आप इस नंबर से जुड़ सकते हैं। आप अगर क्लास ग्यारह एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं या फिर क्लास बारह एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं या भी किसी भी कंपटीशन क्लास की आप BIOLOGY की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। ठीक है, क्लास ग्यारह एजी क्लास बारह एग्रीकल्चर के आप IMPORTANT QUESTION लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। इसके बाद संपूर्ण कोर्स अगर आप लेना चाहें तो संपूर्ण कोर्स भी आपको उपलब्ध है। चलिए बेटे, ये स्लाइड आप देख रहे हो, ये स्लाइड आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसे बिल्कुल ध्यान से समझिए। देखिए, ए में दे रखा है जल अवशोषण, बी में दिया है खनिज अवशोषण, सी में दिया है जल परिवहन और डी में दिया है खनिज परिवहन। इधर देखिए दिया है जाइलम, फ्लोएम, मूल रोम और एपिलेमा। इनको आपको मिलान करना है और मिलान करने के बाद इन विकल्पों में से बताना है कौन सा विकल्प सही है। तो समझो, देखो जल का अवशोषण किसके माध्यम से होता है? अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा मूल रोम के माध्यम से। क्या हो जाएगा? थर्ड वाला। अगर हम बात करें खनिज अवशोषण की तो खनिज अवशोषण किसके साथ जाएगा? फोर्थ ऑप्शन के विकल्प के साथ, एपिब्लेमा। अब है जल परिवहन, तो जल परिवहन की बात करें तो जल परिवहन का किससे संबंध है? जाइलम से। ये काम होता है जाइलम का। खनिज परिवहन का संबंध किससे है? फ्लोएम से। अब आपको विकल्प में पहचानना है। देखो बेटे, ए का हमने मिलान कराया थर्ड के साथ, तो ए का मिलान कराया थर्ड के साथ, एक तो बी ऑप्शन में है और एक है डी ऑप्शन में, ठीक है, बी और डी में। अब हमने खनिज अवशोषण को मिलाया है फोर्थ ऑप्शन में, तो फोर्थ ऑप्शन में क्या है देखिए आपके सामने, इसमें डी वाले में भी बी का फोर है और बी वाले में भी बी का फोर है, दोनों अभी विकल्प चल रहे हैं। इसके बाद जो थर्ड है जल परिवहन, जल परिवहन को हमने मिलाया है बेटे जाइलम से, यानी सी का वन। तो सी का वन कौन सा है? ये बेटा बी वाला आप विकल्प हमारी पकड़ में आ गया, बी वाला जो विकल्प है बिल्कुल सही है। चलते हैं बेटे आगे की ओर। चलिए बेटे इस विकल्प को समझिए, स्टार लगाइए इस क्वेश्चन पे, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है ये। कीट भक्षी पौधों के लिए, कीट भक्षी पौधों के द्वारा कीटों के भक्षण करने को का प्रमुख कारण है। जो कीट भक्षी पौधे होते हैं उनके पौधों के द्वारा जो कीटों का भक्षण करा जाता है उसका कारण क्या है? ए ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है, बी ऑप्शन है खनिज लवण प्राप्त होता है, सी ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट प्राप्त हो, सॉरी सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होता है, डी ऑप्शन है नाइट्रोजन प्राप्त होती है। देखो अगर हम इस आंसर के करेक्ट आंसर की बात करें, जो कीट भक्षी पौधे होते हैं, कीट भक्षी पौधों के द्वारा कीटों के भक्षण करने का मुख्य जो कारण होता है वो होता है नाइट्रोजन प्राप्त करना, यानी डी ऑप्शन उसका बिल्कुल सही है। अब देखो यहाँ पे थोड़ी एक्स्ट्रा आप नॉलेज ले लीजिए। अगर आपसे पूछे कि जो कीट भक्षी पौधे हैं वो कीट भक्षी पौधे कौन-कौन से हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा यूट्रिकुलोरिया। क्या हो जाएगा बेटा? आप लिख सकते हो यूट्रिकुलेरिया। एक तो आप एग्जाम्पल में ये डाल लो, यूट्रिकुलेरिया भी कीटभक्षी पौधा है, और यूट्रिकुलेरिया के साथ साथ में दूसरा आपको लिखना है ड्रोसेरा। क्या लिखना है? ड्रोसेरा। ड्रोसेरा भी कीटभक्षी पौधा है। तीसरा लिखना है नेफंथीज। क्या लिखना है? नेफंथीज। नेफेंथीज। ये तीन पौधे हैं जो कीटभक्षी हैं, ठीक है, यूट्रिकुलेरिया, ड्रोसेरा और नेफंथीज, ये कीटभक्षी पौधे हैं। इस कीटभक्षी पौधे नाइट्रोजन की प्राप्ति के लिए कीटों का भक्षण करते हैं। ये ये जो प्लांट होते हैं यूट्रिकुलेरिया, ड्रोसेरा, नेफंथीज, ये ऐसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहाँ पर नाइट्रोजन की कमी होती है, ठीक है। तो आपको पूरी नॉलेज मिल चुकी होगी। चलते हैं आगे की ओर। चलिए बेटे, ये स्लाइड देखिए, बहुत ही अच्छी स्लाइड है। इस स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लेना, और स्क्रीनशॉट ना लो तो बेटा इसकी पीडीएफ तो मैं सेंड कर दूंगा। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है इस वीडियो में। कीटभक्षी पौधे समझो, जो कीटभक्षी पौधा है मैंने अभी आपको बताया भाई, नेफंथीज है, ड्रोसेरा है, यूट्रिकुलेरिया है और डायोनिया है, ये कीटभक्षी पौधे होते हैं। अब सेकंड पॉइंट समझो, कीटभक्षी पौधे किसकी कमी को पूरा करने के लिए कीटों का भक्षण करते हैं। तो आ, आपको अभी मैंने बताया था पिछले वाले क्वेश्चन में कि भाई नाइट्रोजन के लिए, किसके लिए? नाइट्रोजन प्राप्ति के लिए कीटभक्षी पौधे होते हैं, वो कीटों का भक्षण कर लेते हैं। नेक्स्ट इसमें पॉइंट देखिए, जलीय कीटभक्षी पौधा है। अगर हम जलीय कीटभक्षी पौधों की बात करें तो वो है यूट्रिकुलेरिया। क्या है? यूट्रिकुलेरिया। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो कीटभक्षी पौधों में क्या आया? कीटभक्षी पौधे में भी यूट्रिकुलेरिया आया, लेकिन अगर जलीय कीटभक्षी आपसे पूछे तो भी आपका आंसर क्या है? यूट्रिकुलेरिया है। तो यूट्रिकुलेरिया जो पौधा है वो दो जगह काम आएगा, एक तो कीटभक्षी में, दूसरा आएगा जलीय कीटभक्षी में। तीसरा पॉइंट समझो, वह कह रहा है कि वह कीटभक्षी पौधा जो वीनस फ्लाई टेप, जो वीनस फ्लाई टेप के नाम, नाम से जाना जाता है वो क्या है?
देखो बेटा, मैं आपसे पहले ही मैंने कह दिया था, वीडियो थोड़ी हाई लेवल की है, मतलब कोर्स जो आपका है वो थोड़ा सा हाई लेवल है, उच्च लेवल का है, टेंथ से ऊपर, यानी ट्वेल्थ लेवल की बात करो, ट्वेल्थ प्लस बीएससी। तो बेटे इस प्रकार का मैं आपसे लेवल करा रहा हूँ कि कहीं से भी क्वेश्चन आएगा तो आपका क्वेश्चन मिस नहीं होगा। कह रहा है कि वह कीटभक्षी पौधा जो वीनस फ्लाई, जो वीनस फ्लाई ट्रेप के नाम से जाना जाता है, तो वो है बेटा डायनोनिया, डायोनिया। नेक्स्ट है ब्लैडर बर्ट। ब्लैडर बर्ट कीटभक्षी पौधा का वानस्पतिक नाम है, तो यूट्रिकुलेरिया है। क्या है? यूट्रिकुलेरिया। देखो ब्लैडर बर्ट जो है वो कीटभक्षी पौधा का वनस्पति नाम है, तो क्या नाम है? यूट्रिकुलेरिया। तो ये स्लाइड आपने समझ ली। तो बेटे वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं करा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो की लिंक को अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि हर बच्चा घर बैठे अपनी अच्छे से तैयारी कर सके। चलते हैं बेटे आगे की ओर। चलिए बेटे इस क्वेश्चन को समझिए। देखो क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटे, स्टार लगाइए इस पर, डबल स्टार। क्वेश्चन कह रहा है वह फूल जिसमें अंखुड़ी कॉमा पंखुड़ी कॉमा पुकेंसर एवं स्त्री केसर उपस्थित होते हैं कहलाता है, क्या कहलाता है? ए ऑप्शन है अपूर्ण फूल, बी ऑप्शन है पूर्ण फूल, सी ऑप्शन है अलैंगिक फूल, डी ऑप्शन है एकलिंगी फूल। तो जल्दी से कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर इकतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से बेटे कमेंट करिए। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन बिल्कुल राइट, पूर्ण फूल। वह फूल जिसमें अखूड़ी कॉमा पखुड़ी कॉमा पुकेंसर कॉमा स्त्री केसर उपस्थित होते हैं, क्या कहलाता है? पूर्ण फूल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन समझिए बेटे। क्वेश्चन कह रहा है रेशेदार मूल का उदाहरण है। देखो बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको इस वीडियो में मिलेंगे जो किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। देखो ये भी आया हुआ क्वेश्चन है, मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कट कर दिया है किस एग्जाम में आया है। देखो रेशेदार मूल का उदाहरण है। ए ऑप्शन है सरसों, बी ऑप्शन है चना, सी ऑप्शन है मक्का, डी ऑप्शन है गाजर। अगर हम रेशेदार मूल का उदाहरण की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। ठीक है, रेशेदार जो मूल का उदाहरण है हमारा सी ऑप्शन इसमें बिल्कुल राइट हो जाएगा। इसका आंसर क्या है? मक्का। चलते हैं बेटे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए बेटे अगला क्वेश्चन देखिए, समझिए क्या है। क्वेश्चन कह रहा है पादपों में ऑक्सीजन की, पादपों में ऑक्सीजन की सबसे अधिक सांद्रता कहाँ होती है? पादपों में ऑक्सीजन की, किसकी? पादपों में ऑक्सीजन की सबसे अधिक सांद्रता कहाँ होती है? ए ऑप्शन है वृद्धि करने वाले शीर्ष भाग में, बी ऑप्शन है केवल जाइलम तथा फ्लोएम में, सी ऑप्शन है पत्तियों में, डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी में। तो जल्दी से कमेंट करिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। देखो पादपों में ऑक्सीजन की अगर सबसे अधिक मात्रा, सबसे अधिक सांद्रता कहाँ होती है ये पूछ रहा है ना, तो पादपों में ऑक्सीजन की सबसे अधिक जो सांद्रता होती है वृद्धि करने वाले शीर्ष भाग में होती है। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन समझिए। अगला क्वेश्चन क्या रहा है देखिए, देवदार संबंधित है। देवदार संबंधित है किससे? एक बीजपत्री पादप से, बी ऑप्शन है द्विबीजपत्री पादप से, सी ऑप्शन है अनावृत बीजी पादप से, डी ऑप्शन है टेरिडोफाइटा से। जल्दी से कमेंट करिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। देवदार जो संबंधित है वो किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनावृत बीजी पादप से। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए बेटे इस स्लाइड को समझिए, बहुत ही अच्छी स्लाइड है जिम्नोस्पर्म से रिलेटेड। ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है नग्न बीजी पौधे कहलाते हैं। तो जो नग्न बीजी जो पौधे होते हैं वो क्या कहलाते हैं? अनावृत बीजी पौधे कहलाते हैं। इसी को हम जिम्नोस्पर्म कहते हैं। सेकंड पॉइंट है सबसे बड़ा बीजांड पाया जाता है। तो जो सबसे बड़ा बीजांड है वो किस में पाया जाता है? साइकस में पाया जाता है। नेक्स्ट है साइकस के कोरेलाइड जड़ों में सहजीवी के रूप में पाए जाते हैं। साइकस के कोरेलाइड जड़ों में सहजीवी के रूप में पाए जाते हैं। एनाबीना नॉस्टॉक, एनाबीना नॉस्टॉक को हम क्या बोलते हैं? नीलहरित शैवाल। अगला पॉइंट है जिम्नोस्पर्म का मेवा कहा जाता है। जिम्नोस्पर्म का मेवा किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है चिलकोजा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है जीवित जीवाश्म कहाँ जा कहा जाता है? तो जीवित जीवाश्म है वो किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा हमारा साइकस को। नेक्स्ट जो पॉइंट है चीड़ के पेड़ से प्राप्त होता है, किया जाता है। तो जो चीड़ के का पेड़ है उससे क्या प्राप्त किया जाता है? आंसर हो जाएगा तारपीन का तेल। चीन के पेड़ से प्राप्त किया जाता है तारपीन का तेल। तो बस बेटे इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करिए और बताइए कि आपको इसी तरह की वीडियो पसंद है। तो बेटे मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी BIOLOGY के हैं सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की वीडियो इसी तरह लाता रहूँगा। तो बेटे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।